हेलो फ्रेंड्स, कहते हैं दुनिया में कुछ भी अस्थाई नहीं है, कुछ भी हमेशा नहीं रहता है। और इस बार का लॉकडाउन टू समाप्त हो रहा है तीन मई यानी कि कल, और इसके बाद लॉकडाउन थ्री की शुरुआत हो रही है चार मई से। चार मई से शुरू हो रहे लॉकडाउन में काफ़ी कुछ सहूलतें आपको मिलेंगी, बहुत कुछ खुला खुला रहने वाला है। अगर आप मोबाइल फ़ोन, कपड़े वगैरह मंगाना चाहते हैं ऑनलाइन तो अमेज़न, फ्लिपकार्ट, पेटीएम मॉल वगैरह से ऑनलाइन शॉपिंग भी आप कर सकेंगे। इसके अलावा ऑरेंज और ग्रीन जोन में तो बहुत सारी छूटें आपको मिलने वाली हैं और इसी के साथ शराब की दुकानें भी खुल सकेंगी, ऐसी भी सूचना मिल रही है। खैर, ग्रीन जोन में तो खुलेगी, लेकिन ऑरेंज जोन में भी इसकी छूट मिलेगी ये अभी पता नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक बात और भी कि अगर गाँव में पान के साथ चाय की दुकानें भी खुली तो संक्रमण का एक नया रास्ता खुल जाएगा, क्योंकि गाँव में आप जानते हैं चाय और पान की दुकानें जमावड़े का एक अड्डा होती हैं और यहाँ पर लोग एक दूसरे के डायरेक्ट टच में आते हैं। पान लगाते समय दुकानदार संक्रमित हुआ, हाथ का हाथ से लगाएगा वो पान तो क्या होगा। और इसी के साथ अगर जो कप वो प्रयोग कर रहा है चाय के लिए, अगर वो कप संक्रमित हुआ तो ये सोचने वाली बात होगी कि क्या चीज़ें और किस प्रकार से शुरू की जाएं। खैर, आगे बढ़ते हैं, चलते हैं हम लोग अगली न्यूज़ पर। और यहाँ पर देखिए, साफ सफाई पर जोर देना होगा। शाम सात बजे से सुबह सात बजे तक आप बाहर नहीं निकल सकेंगे। और इसके अलावा पैंसठ साल से अधिक उम्र के बुजुर्ग, दस वर्ष से कम आयु के बच्चे, गर्भवती और गंभीर बीमारियों से जूझ रहे लोग चिकित्सकीय कारणों से ही बाहर आ जा सकेंगे, यानी कि इन लोगों को बाहर निकलने की इजाज़त नहीं है। सामाजिक दूरी का पालन, कार बाइक से आने जाने की छूट पर बाइक पर सिर्फ चालक और कार में ड्राइवर के अलावा पीछे की सीट पर दो यात्री ही बैठ सकेंगे, यानी कि तमाम छूट आपको मिलेगी इस बार लॉकडाउन थ्री में। तो दो हफ्ते तक रहेगा खुला खुला लॉकडाउन। और जैसा कि आप जानते हैं, रेड जोन में लॉकडाउन पूरी तरह से लागू होगा, ऑरेंज जोन में थोड़ा सा छूट मिलेगी, लेकिन अगर आप ग्रीन जोन के ज़िलों में आते हैं तो आपको काफ़ी सहूलियत, काफ़ी छूट आपको मिलने वाली है। तो ये सारी चीज़ें जो भी आपको प्राप्त हो रही हैं, एक बात का ध्यान रखना, आपका स्वास्थ्य सबसे ऊपर है और अपने डॉक्टर आप स्वयं हो, इसलिए अपने आप को बचाना और अपने परिवार को भी, ठीक है। ज़्यादा बाहर निकलने की कोई ज़रूरत नहीं है, अभी भी खतरा टला नहीं है। जब तक कोविड नाइन्टीन का सही सही इलाज खोज लिया नहीं जाता है, हमें इस वायरस से, इस बीमारी से डरने की आवश्यकता है। स्कूलों में प्रार्थना सभा, खेलकूद पर एक साल तक रोक संभव है और स्कूल कॉलेज खुलने पर नियम पालन के लिए बन रहे हैं सुरक्षा के दिशा निर्देश। हालांकि विशेषज्ञ ज़्यादा संख्या वाले स्कूलों को दो शिफ्ट में चलाने की योजना बना रहे हैं और इसमें छात्रों को दो शिफ्टों में बांट दिया जाएगा। इसके अलावा राज्य से छात्रों और शिक्षकों की प्रति कक्षा का आंकड़ा, बुनियादी ढांचे आदि की रिपोर्ट मांगी गई है। हालांकि दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु, चेन्नई जैसे महानगरों में पहले ही स्कूल दो शिफ्टों में चल रहे हैं और सीबीएसई अपने पाठ्यक्रम में कोविड नाइन्टीन से बचाव को भी शामिल करने जा रहा है।
अधिकारियों के मुताबिक सभी छात्रों के मेडिकल रिपोर्ट कार्ड पर भी यह बात हुई है और इसमें छात्र और अभिभावकों को साफ सफाई और पौष्टिक आहार को खाने में शामिल करने के बारे में बात कही जा रही है। अधिकारियों ने बताया कि सेफ्टी गाइडलाइंस बनाई जा रही है। गाइडलाइंस शिक्षण संस्थान खोलने की घोषणा से एक हफ्ता पहले जारी की जाएगी और इन्हीं दिशा निर्देश के आधार पर बोर्ड, जेईई मेंस, नीट सहित अन्य परीक्षाएँ आयोजित की जाएँगी। प्रारंभिक रिपोर्ट के अनुसार शिक्षण संस्थाओं में आगामी एक साल तक प्रार्थना सभा, सामूहिक खेल प्रतियोगिता, सेमिनार आदि पर रोक रहेगी। अधिकारियों के मुताबिक जून जुलाई में जब भी शिक्षण संस्थान खुलेंगे, सामाजिक दूरी को बनाए रखना मुश्किल होगा, क्योंकि स्कूल बस से लेकर कक्षा में एक मीटर की दूरी बनाए रखना संभव नहीं है। छात्रों को समूह में बैठने से कैसे रोका जाएगा? और इसके अलावा सैकड़ों छात्र महज एक शौचालय का इस्तेमाल करते हैं, ऐसे में छात्रों को कैसे बचाया जाएगा? ये सारी परेशानियाँ हैं जिस पर विचार करना अभी बाकी है और, और इसका हल निकाला जाना है। तो दोस्तों, लॉकडाउन थ्री में बहुत सारी चीज़ें आपको मिलने वाली हैं, बहुत सारी छूट आपको मिलेगी, लेकिन आपको सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करना होगा। याद रखिएगा कि अपने डॉक्टर आप स्वयं हैं और जान है तो जहान है, इसलिए बहुत अधिक बाहर मत निकलिएगा, ज़रूरत की चीज़ों के लिए ही बाहर निकलिएगा। और एक बात और भी कि सोशल डिस्टेंसिंग ये आपके दिमाग में हमेशा बना रखना चाहिए। और देखिए, लॉकडाउन खुलने के बाद स्कूलों में हो सकेगी प्रवेश प्रक्रिया, ये बात कही जा रही है। केंद्रीय विद्यालय सहित सीबीएसई से जुड़े देश भर के स्कूलों में बच्चों के प्रवेश की राह देख रहे लोगों को फिलहाल अब लॉकडाउन खुलने का इंतजार करना होगा। सरकार ने लॉकडाउन तक सभी स्कूल और शैक्षणिक संस्थानों को बंद रखने का फैसला लिया है और अब इसे बढ़ाकर तीन मई से सत्रह मई तक कर दिया गया है। हालाँकि इस बीच पूरी प्रवेश प्रक्रिया को ऑनलाइन शुरू करने की, की भी तैयारी की जा रही है, लेकिन सभी लोगों के पास इंटरनेट की उपलब्धता को नहीं देखते हुए केंद्रीय विद्यालय जैसे संगठनों ने प्रवेश प्रक्रिया फिलहाल लॉकडाउन तक स्थगित ही रखने का फैसला किया है। यानी कि लॉकडाउन के बाद ही एडमिशन मिलेगा और जो लोग ऑनलाइन एडमिशन नहीं ले पाएँगे उनको ऑफलाइन एडमिशन का मौका दिया जाएगा। और टीईटी 2019 के बारे में बात करें तो टीईटी 2019 की परीक्षा में नकल और धांधली कराने के आरोप में गिरफ्तार आरोपित की जमानत अर्जी जिला न्यायालय ने खारिज कर दी है। जमानत अर्जी पर सुनवाई विशेष आदेश में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से शुक्रवार को हुई। यह आदेश अपर सेशन जज बद्री विशाल पांडे ने आरोपित उमेश सिंह उर्फ संजय सिंह की कई माह से विचाराधीन जमानत अर्जी पर उनके अधिवक्ता एवं सहायक जिला शासकीय अधिवक्ता फौजदारी सुशील कुमार वैश्य को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुनने के बाद दिया।
अदालत ने कहा कि मामले की परिस्थितियों, अपराध की गंभीरता, पुलिस द्वारा बताई गई बरामदगी को देखते हुए जमानत अर्जी स्वीकार किए जाने का कोई उचित कारण नहीं है और इसीलिए आरोपी की जमानत अर्जी निरस्त किए जाने योग्य है। जमानत अर्जी का विरोध करते हुए सहायक जिला शासकीय अधिवक्ता सुशील कुमार वैश्य ने तर्क दिया कि इस मामले में गिरफ्तार अन्य आरोपियों की जमानत अर्जी पूर्व में ही इस न्यायालय द्वारा खारिज की जा चुकी है। इस आरोपित के कब्जे से गिरफ्तारी के वक्त एक लाख रुपए, चालीस मोबाइल फोन बरामद हुए हैं। यह लोग टीईटी की परीक्षा में धांधली व नकल कराने में जुटे थे, जो कि समाज के विरुद्ध एक गंभीर अपराध है। आरोपित की ओर से तर्क दिया गया था कि वह निर्दोष है, पुलिस द्वारा झूठा फंसाया गया है। आठ जनवरी से वह लगातार जेल में बंद है। तो गौरतलब है कि एसटीएफ प्रभारी केशव चंद्र राय ने टीईटी 2019 की परीक्षा में नकल व धांधली कराने के आरोपितों को सिविल लाइंस पत्थर गिरजा घर के समीप से गिरफ्तार किया था। इनमें संजय सिंह उर्फ उमेश सिंह समेत सात लोग गिरफ्तार हुए थे। संजय सिंह के कब्जे से एक लाख रुपए, चालीस मोबाइल फोन और अन्य के कब्जे से भी फोन और रुपए बरामद हुए थे। और एल टी के बारे में बात करें तो यहाँ पर एक गुड न्यूज़ है। एल टी के सभी जो विषय हैं उसमें तेरह विषयों के सापेक्ष जिनकी जो है काउंसलिंग हो चुकी है, मतलब जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका है, उनको जल्द नियुक्ति देने के बारे में विचार किया जा रहा है। तो तेरह में से नौ विषयों के चयनितों की फाइल नियुक्ति पत्र निर्गत करने की संस्तुति के साथ शिक्षा निदेशालय को भेज दी गई है। नियुक्ति पत्र शिक्षा निदेशालय के स्तर से जारी किए जाएंगे। हालांकि लॉकडाउन की वजह से सभी अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र नहीं मिल सकेंगे। फाइल मिलने के बाद की प्रक्रिया इस दौरान पूरी की जाएगी। लॉकडाउन समाप्त होते ही कॉलेज आवंटित कर नियुक्ति पत्र जारी करने की प्रक्रिया शुरू होगी। और बीडीओ के 336 पदों पर प्रतिनियुक्ति से आक्रोश। जैसा कि आप जानते हैं कि इस बार यूपी पीसीएस में मात्र 200 पद हैं और यहाँ पर एक खबर ये निकल के आ रही है कि 336 पद जो कि रिक्त थे उनको यूपी पीसीएस में शामिल नहीं किया गया और उन पर अब प्रतिनियुक्ति की जा रही है। तो आइए देखते हैं पूरी खबर। देखिए, शासन ने प्रदेश में खंड विकास अधिकारी यानी कि बीडीओ के रिक्त 336 पदों पर अन्य विभागों के अधिकारियों की प्रतिनियुक्ति करने का निर्णय लिया है और इसके लिए उत्तर प्रदेश ग्राम्य विकास विभाग राजपत्रित अधिकारी सेवा नियमावली 1991 में संशोधन करने की प्रक्रिया प्रारंभ कर दी गई है। शासन के कदम से प्रतियोगी छात्र काफ़ी आक्रोशित हैं। प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति की ओर से लगातार ये मांग की जा रही है कि रिक्त पदों को पीसीएस की भर्ती में शामिल करते हुए इन पर बेरोजगारों की नियुक्ति की जाए, किया जाए। और समिति के मीडिया प्रभारी अवनीश पांडे पीसीएस 2017 से ही ये मांग करते चले आ रहे हैं। 2017 के बाद 2018, 2019 पीसीएस में रिक्त पदों को शामिल करने की मांग उठाई गई। पीसीएस में बीडीओ के रिक्त पदों को शामिल करने की मांग को लेकर अवनीश ने हाई कोर्ट में एक याचिका भी दाखिल की थी। हाई कोर्ट से कोई राहत नहीं मिल सकी थी। अब जबकि शासन ने इन रिक्त पदों पर प्रतिनियुक्ति का निर्णय लिया है तो प्रतियोगी छात्र एक बार फिर से आक्रोशित हैं और राष्ट्रपति, राज्यपाल, पीएम और सीएम कोई मेल भेज और ट्वीट कर इस पर तत्काल रोक लगाने की मांग की गई है। प्रतियोगियों का खुला आरोप है कि शासन के कुछ आला अधिकारियों की साजिश से बीडीओ के रिक्त पदों पर जानबूझकर भर्ती नहीं की जा रही है और उस पर प्रतिनियुक्ति की जा रही है। दोस्तों, प्रतियोगी छात्रों को प्रमुख सचिव मनोज कुमार सिंह की ओर से 30 अप्रैल को ग्राम्य विकास आयुक्त को जारी पत्र मिला है, जिसमें प्रतिनियुक्ति के निर्णय की जानकारी देखते हुए, देते हुए नियमावली में संशोधन का मॉडल ड्राफ्ट तैयार कर प्रस्तुत करने को कहा गया है। पत्र में उल्लेख है कि बीडीओ के स्वीकृत आठ सौ सत्तावन पदों में से वर्तमान में 336 पद खाली हैं और इन पदों को भरा नहीं जा पा रहा है। शासन ने रिक्त पदों को अन्य विभागों के अधिकारियों को प्रतिनियुक्त कर भरने का निर्णय लिया है। और इसी के साथ इलाहाबाद हाई कोर्ट ने प्रदेश के हाई स्कूल और इंटर कॉलेजों में 2004 की भर्ती के टीजीटी अध्यापकों को पुरानी पेंशन देने की मांग में दाखिल याचिका पर हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया है। कोर्ट ने कहा कि मार्च 2005 में पुरानी पेंशन योजना समाप्त हो गई है और अप्रैल 2005 से नई पेंशन योजना लागू होने के बाद याचियों की नियुक्ति की गई है। ऐसे में ऐसे याचियों को पुरानी पेंशन नहीं दी जा सकती है। और साथ ही साथ एक बड़ी खबर निकल के आ रही है, बी आर आम्बेडकर विश्वविद्यालय ने जो फर्जी अभ्यर्थियों के बारे में सूचना जारी की है, उसके आधार पर अब इन फर्जी शिक्षकों पर कार्रवाई किए जाने से संबंधित जानकारी यहाँ पर प्राप्त हो रही है। डॉक्टर भीमराव आम्बेडकर विश्वविद्यालय के नाम की वर्ष 2005 में फर्जी बीएड की डिग्री प्राप्त करने वाले शिक्षकों की बर्खास्तगी के लिए हाई कोर्ट का निर्णय आने के बाद तैयारियों ने जोर पकड़ लिया है। और एटा के बीएसए विजय प्रताप सिंह अपनी टीम के साथ हाई कोर्ट से जारी 28 पेजों के निर्णय का अध्ययन कर रहे हैं। यानी कि अगर ऐसे फर्जी अध्यापक पाए गए तो उन पर रहम नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों, ये थे आज के सारे अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Have a great day. जय हिंद।